हेलो दोस्तों, आज की क्लास में हम देखते हैं लॉरेंज बल या चुंबकीय बल क्या होता है। डेरिवेशन के साथ में देखेंगे तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर मैं इस डेफिनेशन को एक बार पढ़ूँ फिर आपको समझाऊँ चित्र के माध्यम से, फिर डेरिवेशन कराऊँ तो कोई बात नहीं है ना। तो डेफिनेशन को एक बार पढ़ता हूँ, ध्यान से समझिए। कोई गतिमान आवेशित कण क्यों है, मतलब कोई भी गतिमान जो कि गति कर रहा है, मैं एक गतिमान कण हूँ जो कि क्यों हूँ, वो गति कर रहा हूँ, ठीक है। तो किसी चुंबक क्षेत्र बी के लंबवत, यानी कि कोई भी चुंबक का एरिया है उसके लंबवत वी वेग से, मतलब इसकी स्पीड है, वी वेग से गति करता है, तो इन दोनों के लंबवत चुंबकीय क्षेत्र या बी तथा वेग वी के दोनों के लंबवत एक बल कार्य करता है, उसे चुंबकीय बल या लॉरेंज बल कहते हैं। ठीक बात है। अब इस डेफिनेशन को समझ आपने समझ लिया है तो ध्यान से यहाँ पर समझना। ये है आपका कोई चुंबकीय क्षेत्र एरिया जो कि चुंबक का है, ठीक बात है। मैं समझा रहा हूँ, समझ लीजिए ध्यान से भैया जी। ओके, ये है आपका कोई भी एरिया, इसको रहने देता हूँ। ओके, ये कोई आपका चुंबकीय क्षेत्र है, ये है आपका चुंबकीय क्षेत्र जो कि बी से दर्शाते हैं अपन। चुंबकीय क्षेत्र क्या है, बी। ये कोई भी एरिया है। अब इस एरिया के अंदर कोई आवेशित कण वी वेग से जाता है, समझ रहे हैं ना बात को मेरी। यदि कोई भी आवेशित कण, मान के चलिए आवेशित कण है, वो यदि वी वेग से जा रहा है, ये आपका आवेशित कण है क्यों, वो जी अगर वी वेग से जाता है, वी वेग से जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र आवेश इन दोनों के लंबवत एक आपका बल काम करता है और उस बल को हम कहते हैं लॉरेंज बल या चुंबकीय बल कहते हैं। लंबवत का मतलब बेटुआ इस प्रकार से होगा, समझिए बात को ध्यान से। चुंबकीय क्षेत्र है आपका, उसके अंदर क्यों आवेशित कण है वो वी वेग से अगर जा रहा है तो चुंबकीय क्षेत्र क्यों आवेशित कण इसके लंबवत एक बल काम करता है, इस बल को हम क्या कहते हैं, लॉरेंज बल कहते हैं। आया कि नहीं है समझ में? इस बल को हम क्या कहते हैं, लॉरेंज बल कहते हैं।
ये जो लॉरेंज बल होता है इसको हम दर्शाते हैं एफ से, सीधा एफ बल तो एस एफ से ही दर्शाते हैं। अब इसकी डेरिवेशन को समझिए ध्यान से। जो आपका लॉरेंज बल है वो किसके बराबर होगा, चुंबकीय क्षेत्र क्यू आवेशित कण और वेग के बराबर होगा। अर्थात मैं कह सकता हूं कि आपका लॉरेंज बल होगा वो आवेशित कण वी वेग से गति कर रहा है उसके भी इंटू में है, साथ में चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, इसका मतलब होगा साइन थीटा। समझ रहे बात को मेरी भाई साहब? क्यू आवेशित कण है वो वी वेग से गति कर रहा है चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत, उसे हम क्या कहते हैं, लॉरेंज बल कहते हैं, चुंबकीय चुंबकीय बल या लॉरेंज बल कहते हैं। अर्थात ये लंबवत सबके क्या होगा, बराबर होगा। तो भाई साहब यदि मैं बात कर लो यहाँ पर लंबवत का मतलब क्या हुआ, कोण बन रहा है और कोण कितने का बनेगा, अर्थात थीटा का मान कितना होगा, लंबवत मतलब नब्बे डिग्री। तो जब साइन थीटा है उसकी जगह मैं क्या रख सकता हूँ, एफ बराबर क्यू, इसको गुणा कर देता हूँ Q V B sine nineteen. ठीक बात है। अब आगे इसको सॉल्व करते तो क्या होगा, साइन नाइनटीन का मान कितना होता है, आप टेंथ क्लास में पढ़े होंगे, साइन नाइनटीन का मान, सॉरी साइन थीटा नहीं, साइन नाइनटीन, साइन नाइनटीन का मान कितना होता है एक। तो सिंपली गुणा करेंगे तो कितना आएगा, साइन, देखो साइन नाइनटीन का मान हो जाएगा एक, तो बाकी बचेगा आपका क्यू वी और बी, और ये हो जाएगा आपका लॉरेंज बल का सूत्र। अब समझिए ध्यान से, यहाँ यदि मैं क्या करता हूँ, क्यू आवेशित कण है उसको मैं एक कूलम मान लेता हूँ। कूलम मतलब आवेश का एक यूनिट होती है, ऐसा ही मात्रक होता है। और यदि मैं वेग को वन मीटर पर सेकेंड मान लेता हूं तो क्या होगा, एफ बचा और बी बचा, तब आपका लॉरेंज बल होगा वो चुंबकीय क्षेत्र के बराबर होगा। तो दोस्तों ये था आपका लॉरेंज बल। तो लॉरेंज बल का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।